मुस्लिम धरमगुरू मुलाना तौकिर रजा को कड़वे बोल बोलना महगा पढ़ रहा है पुलिस ने मुलाना के खिलाफ केज दर्च किया है बरेली के मुस्लिम धरमगुरू मुलाना तौकिर रजा ने संबल के पक्का भाग में C.E.A. के खिलाफ चल्ले महिलाओं के धर्णे में मंचिसे विवादित बोल बोले थे मुलाना ने पढ़ान मंतरी अमिशाहा और यूपी सीएम को आमर्यादित बोल बोले थे यही नहीं संग प्रमुक को भी मुलाना ने विवादित शब्द कहे थे मुलाना के खिलाफ पुलिस ने थाना नकासा में केस दर्च किया है यह जनपत संभल के नकासा थाना चेतर में तौकीर रजा जो बरेली के धर्मगुरू है वो कल आये थे यहां पक्का बाग में कुछ महिलाएं जो सीए के विरोध में प्रोटेस्ट में बैटी है उनको संभाधित कर रहे थे, उन्होंने अपने वकटव्यों में आदरनीय पुद्धान मंत्री जी, ग्रेह मंत्री जी और मुख्मंत्री महोदे के खिलाफ है कि उन्होने सोबनीय सब्दों का प्रियोग किया है जिसके एगेंस्ट में यह मुकदमा लिखा गया है मुकदमा धारा 504, 505 और 153 के अधिन लिखा गया है अब इदी कारवाई की जा रही है